जय हिंद। आइए देखते हैं एक नया टॉपिक। आज हम लेकर आए हैं खिलजी_वंश, और खिलजी_वंश को हम विस्तार पूर्वक समझाने वाले हैं। खिलजी_वंश का जो टाइम पीरियड रहा है वो 1290 से 1320 तक रहा है। हम महत्वपूर्ण चीज़ें और महत्वपूर्ण बिंदु को समझाने का प्रयास करेंगे। उम्मीद करेंगे कि आपको ये समझ में जरूर आएगा। तो हम बात करें खिलजी_वंश। खिलजी_वंश के बारे में अगर आपसे पूछा जाए कि दिल्ली संसद का सबसे कम समय तक चलने वाला वंश कौन सा था, तो खिलजी_वंश था। और खिलजी_वंश में कुल मिलाकर पांच यहाँ पर शासक होते हैं। कितने शासक होते हैं? पांच शासक, जिसमें पहला नाम आता है जलालुद्दीन खिलजी। किसका नाम आता है? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में आता है। तो पहला नाम अगर आपसे पूछे तो क्या नाम मिलता है? जलालुद्दीन, जलालुद्दीन फिरोज, फिरोज खिलजी नाम मिलता है। इसका जो टाइम पीरियड रहता है वो 1290 से 1296 तक रहता है। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का टाइम पीरियड 1290 से 1296 रहता है। जबकि दूसरे बिंदु की हम बात करते हैं तो दूसरा पॉइंट मिलता है आपका अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी के बारे में हम बात करेंगे तो अलाउद्दीन खिलजी होता है, इसका टाइम पीरियड 1296 से और 1316 तक रहता है। तीसरे पॉइंट में तीसरा शासक हुआ है, उसका नाम मिलता है सिबाउद्दीन, सिबाउद्दीन उमर के नाम से इसको जाना जाता है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं तो 1316 में ही मात्र जो रहता है ये वो 35 दिन का शासन करता है। कितने दिन का शासन करता है? मात्र 35 दिन का ये शासक बनता है। इसके बाद हम बात करते हैं पॉइंट नंबर 4, मतलब शासक जो चार हुआ है उसका नाम मिलता है मुबारक, मुबारक शाह खिलजी, मुबारक शाह खिलजी। और इसका टाइम पीरियड रहता है 1316 से और 1320 तक यहाँ पर ये शासन करता है। पांचवा जो शासक हुआ है इसका नाम है नसरुद्दीन, नसरुद्दीन खुसरो खां। क्या नाम है इसका? नसरुद्दीन खुसरो खां के नाम से इसको जाना जाता है। और ये इसका टाइम पीरियड की हम बात करते हैं तो ये पंद्रह अप्रैल से, पंद्रह अप्रैल से सात सितंबर, सात सितंबर 1320 तक ये शासन करता है। तो ये पांच शासक मिलते हैं खिलजी_वंश के। तो आप, तो हम जानते हैं यहाँ से कि पहला नाम कौन है? जलालुद्दीन खिलजी, दूसरा अलाउद्दीन खिलजी, तीसरा सिबाउद्दीन उमर, चौथा मुबारक शाह खिलजी और पांचवा मिलता खुसरो खां या नसरुद्दीन खुसरो के नाम से इसको जाना जाता है। तो हम विस्तार पूर्वक इन पॉइंट को समझाने का प्रयास करेंगे। तो आज की खिलजी_वंश का संस्थापक कौन था? तो खिलजी_वंश का संस्थापक है आपका जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। इसके बारे में हम जानते हैं कि ये सेनापति किसका था, तो क्यूमर्स का सेनापति है। और क्यूमर्स के बारे में हम बात करते हैं कि जो क्यूमर्स है ये, ये किसका, अगर हम बात करते हैं तो किस वंश से संबंधित था, तो ये गुलाम वंश का शासक था। किसका? गुलाम वंश का ये शासक था। तो अंतिम शासक था, आपसे पूछे गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? क्यूमर्स था। और क्यूमर्स का सेनापति कौन था? तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी मिल जाएगा। दूसरा नाम आपसे पूछ सकता है यहाँ से कि इसको एक उपाधि दी गई थी और उपाधि का नाम था शाइस्ता खां की उपाधि। शाइस्ता खां की जो उपाधि है वो उपाधि किसने दी थी? तो इसको कैकुबाद ने दी थी। किसने? कैकुबाद। और कैकुबाद कौन था? तो ये भी गुलाम वंश का शासक था, लेकिन आप एक नाम याद रख सकते हैं बलबन। तो बलबन का क्या था? ये पोता था, ठीक है। और ये कैकुबाद का ही पुत्र है कौन इसमें? क्यूमर्स है। तो ये पोता किसका होता है? बलबन का होता है। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को दो पद महत्वपूर्ण मिलते हैं। एक पद के हम बारे में जानकारी आपको देंगे कि यहाँ पर है सर ए जहांदार का पद। सर ए जहांदार का जो पद है ये पद किसने इसको दिया था? तो ये दिया था बलबन ने। बलबन ने सर ए जहांदार का पद दिया, जो कि अंगरक्षक कह सकते हैं कि शाही जो अंगरक्षक हुआ करते थे उसका ये पद हुआ करता था, सर ए जहांदार का पद था। दूसरा पद हम बात करते हैं तो आरिज ए मुमालिक का पद दिया गया था, जो कि किसके बाद किसके द्वारा दिया गया था? तो ये कैकुबाद के द्वारा दिया गया था। किसके? कैकुबाद के द्वारा ये पद दिया गया था। किसको? तो आप कह देंगे जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को। तो महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि दो इससे क्या मिलते हैं पद, एक पद मिलता है सर ए जहांदार का, दूसरा आरिज ए मुमालिक का पद इसको दिया जाता है, जो कि संबंधित था किससे? सेना मंत्री के नाम से इसको जाना जाता था। दूसरे हम बात करते हैं कि राज्याभिषेक कब होता है? तो बारह सौ नब्बे में इसका क्या होता है? राज्याभिषेक होता है। कहाँ पर होता है ये पूछ सकता है, तो किलोखरी या किलोगढ़ी महल में इसका राज्याभिषेक होता है। इसके बाद हमसे पूछ सकता है कि दिल्ली सल्तनत का, दिल्ली सल्तनत का जो प्रथम शासक है वो हिंदू जनता के प्रति उदार दृष्टिकोण रखता था। तीसरी बात यहाँ पर आपको ध्यान रखना कि ईरानी जो मौला है, अर्थात हम कह सकते हैं कि यहाँ फ़कीर सीधी मौला जो है ये जो है इनकी हत्या करा देता है, तो हाथी के पैरों की तरह कुचलवा के इसकी हत्या करा देता है। आज के लिए हम इस वीडियो में इतना ही लेकर आए हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट एक बार कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।